Good morning friends, Edil civil services class में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम लोग अपने इस लेक्चर में पैंसठवीं Bpsc Pt के एग्ज़ाम की रणनीति के बारे में चर्चा करेंगे और देखेंगे कि पीटी के एग्ज़ाम के लिए कौन-कौन से सेक्शन हमारे लिए इम्पोर्टेंट है और किस सेक्शन पे आ, हम लोग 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 ज़्यादा वर्क करके अधिक से अधिक मार्क्स जो है गेन कर सकते हैं। तो चलिए देख देख लेते हैं पहले कि अब तक का जो पैटर्न रहा है बीपीएससी का, कहाँ से सर्वाधिक क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे पास पूरी एक लिस्ट है, इसको देख लेते हैं। यहाँ पर देख लीजिए कि सम समय की चौवालीसवीं को छोड़कर सभी परीक्षाओं में महत्वपूर्ण खंड रहा है। विगत चार परीक्षाओं चौंसठवीं, तिरसठवीं, साठ से बासठवीं और छप्पन से उनसठवीं में लगभग तीस प्रश्न पूछे गए हैं। दूसरा यहाँ पर देख लीजिए कि इतिहास आधुनिक विषय से सर्वाधिक प्रश्न पूछे गए हैं। तीसरा कि बिहार एवं जनगणना से संबंधित प्रश्न अधिक पूछे जाते हैं। उपयुक्त तथ्यों के का विश्लेषण निम्न प्रकार हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा जो है मॉडर्न से क्वेश्चन पूछे गए हैं चौंसठवीं में। इसके बाद जो हिस्ट्री का है, पूरा हिस्ट्री से मिलाकर सर्वाधिक क्वेश्चन पूछे गए हैं, उसमें मॉडर्न का पार्ट सेक्शन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद करेंट अफेयर्स से देख सकते हैं आप थर्टी थ्री क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए हैं। ज्योग्राफी से सत्रह क्वेश्चन पूछे गए थे, ज्योग्राफी और सेंसस दोनों मिलाकर। साइंस से बीस क्वेश्चन पूछे गए थे, पॉलिटी से बारह क्वेश्चन पूछे गए थे, इकोनॉमिक्स से नौ क्वेश्चन पूछे गए थे और मैथ जो कि जनरली दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो उससे दस क्वेश्चन पूछे गए थे और बिहार स्पेशल से पंद्रह क्वेश्चन पूछे गए थे। तिरसठवीं में देख लीजिए यहाँ पर आपके पूरे जो हिस्ट्री से क्वेश्चन है, आपके अठारह क्वेश्चन मॉडर्न से, पाँच क्वेश्चन जो है मेडिएवल हिस्ट्री से और सात क्वेश्चन जो है एंशियंट हिस्ट्री से है। इसके बाद करंट अफेयर से सत्ताईस क्वेश्चन पूछे गए हैं, ज्योग्राफी प्लस सेंसस से चौदह क्वेश्चन पूछे गए हैं, साइंस से बीस क्वेश्चन पूछे गए हैं, पॉलिटी से बारह क्वेश्चन पूछे गए हैं, इकोनॉमी से तेरह क्वेश्चन पूछे गए हैं, मैथ से दस क्वेश्चन पूछे गए हैं और बिहार स्पेशल से चौबीस क्वेश्चन पूछे गए थे यहाँ पे। साठ से बासठवीं में देख लीजिए तो यहाँ पर भी दिख रहा है कि हिस्ट्री जो है काफ़ी महत्वपूर्ण सेक्शन रहा है। पच्चीस जो है मॉडर्न हिस्ट्री से, पाँच जो है मेडिएवल हिस्ट्री से और पाँच एंशियंट हिस्ट्री से पूछे गए हैं। इसके बाद करंट अफेयर्स फिर से एक बार तीस क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए हैं। ज्योग्राफी प्लस सेंसस यहाँ से तेरह क्वेश्चन पूछे गए हैं। साइंस यहाँ से बीस क्वेश्चन पूछे गए हैं। पॉलिटी यहाँ से बारह क्वेश्चन पूछे गए हैं। इकोनॉमिक्स यहाँ से सोलह क्वेश्चन पूछे गए हैं। मैथ दस क्वेश्चन पूछे गए हैं। बिहार स्पेशल चौदह क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो फ्रेंड्स से पिछले तीन साल के अगर हम लोग क्वेश्चन का एनालिसिस को देखें तो ये पता चलता है कि सबसे ज़्यादा जो मोस्ट इम्पोर्टेंट जो सेक्शन है पीटी के लिए वो करेंट अफेयर्स यहाँ पर दिखाई दे रहा है। सबसे ज़्यादा देख लीजिए यहाँ पर तैंतीस, सत्ताईस, तीस ऐसे करके क्वेश्चन पूछे गए हैं। एवरेज तौर पे आप तीस क्वेश्चन मान सकते हैं। जो सेकंड मेजर पार्ट है वो है मॉडर्न हिस्ट्री का। हिस्ट्री से ओवरऑल क्वेश्चन जो है थर्टी प्लस पूछे गए हैं, लेकिन आप देखिए यहाँ पे जो मॉडर्न हिस्ट्री का जो पार्ट है वो सबसे ज़्यादा है, इससे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं साइंस से क्वेश्चन यहाँ पे हर साल लगभग 20 क्वेश्चन एवरेज तौर पे पूछे जाते हैं। इसके बाद बिहार स्पेशल का भी एक मेजर रोल रहा है पीटी के एग्ज़ाम में, यहाँ से भी क्वेश्चन जो है अधिक पूछे जाते हैं। तो हमारी जो रणनीति होनी चाहिए वो क्या होनी चाहिए? तो फ्रेंड्स सबसे पहले करेंट अफेयर्स जो है वो पिछले एक साल के करेंट अफेयर्स, मान लीजिए कि अगर अक्टूबर में एग्ज़ाम होगा, जस्ट आप मान लीजिए, तो हम लोग को सितंबर यानी कि पिछले साल सितंबर से लेके इस साल के सितंबर तक के करंट अफेयर्स को कवर करने पड़ेंगे। तो एक साल का यहाँ पर आपके करंट अफेयर्स हो गए। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद जो हिस्ट्री है तो उसमें मॉडर्न हिस्ट्री पे हम लोग को ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। और मॉडर्न हिस्ट्री में एक चीज़ और आप लोग को ध्यान रखना पड़ेगा कि जो मॉडर्न हिस्ट्री में जो कोई भी चैप्टर है, चाहे वो सविनय अवज्ञा आंदोलन हो, भारत छोड़ो आंदोलन हो, इसके बाद बंगभंग आंदोलन हो, तो ये सब में बिहार का क्या रोल रहा है, यहाँ के बड़े-बड़े जो नेता हैं उनकी जो भागीदारी रही है, उसको लेके क्वेश्चन जो है प्रायः पूछे जाते हैं। तो जब भी आप पढ़िएगा मॉडर्न हिस्ट्री को तो उसमें बिहार का संदर्भ से संबंधित जो भी फैक्ट होंगे उनको याद करना ज़रूरी है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद जो है बिहार स्पेशल के लिए कोई बुक आप पढ़िए, उस पर भी वर्क करने की ज़रूरत है। और साइंस जो है, साइंस के लिए भी आपको या तो लूसेंट की जो साइंस आती है उसको पढ़िए या फिर घटना चक्र पढ़िए, तो इससे कवर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स जो पीटी का जो एग्ज़ाम है, तो जिस तरह से अभी कंपटीशन बढ़ रहा है तो आने वाले समय में कटअप जो है और भी ऊपर जाने की उम्मीद है। और कम से कम हम लोग को 105 के बारे में सोचना चाहिए, क्योंकि कटअप जो है हाई जा रहा है और 105 प्लस लाने के बाद ही हम लोग सिक्योर हो सकते हैं कि पीटी हो सकता है। तो फ्रेंड्स आज के लेक्चर में इतना ही, और मिलते हैं हम लोग अपने नए लेक्चर में। तब तक के लिए धन्यवाद।